ये सभी सभी प्यारे प्यारे साथियों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल teachers adda पे। और जो बच्चे emrs की तैयारी कर रहे हैं और emrs के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं, तो जो अभी रिक्रूटमेंट आए हैं पीजीटी के, प्रिंसिपल के, जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट के, लैब असिस्टेंट के, उन सब का मैं आपको फॉर्म फिल करना बता देता हूँ। वेबसाइट कई बार क्या हो रहा है, बीच बीच में चलना बंद हो जा रही है, मतलब जो मेन वेबसाइट है अगर आप उस पर जाकर देखोगे तो वो आपको 404 का एरर आएगा। तो जो अप्लाई करने के डायरेक्ट लिंक है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लगवा दूंगा, उन पे क्लिक कर लेना। प्रिंसिपल का भी लिंक है, पीजीटी का भी लिंक है, लैब असिस्टेंट का भी और जेएसए वाला भी, तो वो सारे लिंक मैं नीचे लगवा दूंगा। अ, उन लिंक्स पर जाने के बाद क्या होता है, एक बार उस पर चर्चा कर लेते हैं। आप जैसे आप लिंक पर जाएंगे ऐसे पर्टिकुलर एक पेज ओपन हो जाएगा और ध्यान रखना यहाँ पर आप देख लेना कौन से वाला एप्लीकेशन फॉर्म आ रहा है, लिखा हुआ होगा। जैसे ये जो मैं अभी आप लोगों को दिखा रहा हूँ ये EMRS recruitment 2023 पर पीजीटी दिखा रहा है, तो पीजीटी वाला वहां पर आप अपना देख लेना कि मुझे पीजीटी भरना है तो पीजीटी दिखा रहा है क्या। अब इसके बाद अगला पेज जो ओपन होगा वो आपके सामने ऐसे ओपन होगा, जिसमें आपको तीन स्टेप्स में करना है। पहला रजिस्ट्रेशन है, फिर एप्लीकेशन फॉर्म है, फिर फीस पेमेंट है। इसी वाले पेज के एंड में यहाँ पर एक डिक्लेरेशन दिया हुआ है, आपको उस पर क्लिक करना है और सबमिट कर देना है। ठीक है, जैसे आप क्लिक करके सबमिट करेंगे, अब आपसे आपकी पर्सनल डिटेल मांगी जाएगी, नाम मांगा जाएगा, माँ का नाम, पिता का नाम, कोई भी एक आपको एड्रेस प्रूफ देना है, उसका नंबर यहाँ पर मेंशन कर देना है। फिर अपना एड्रेस, एक टेम्परेरी एड्रेस और एक परमानेंट एड्रेस डालने का दोनों चॉइस हो गया आपके पास। दोनों टेम्परेरी और परमानेंट एक भी रख सकते हैं, वो ऑप्शन भी है। सेम एज परमानेंट एड्रेस अगर आप यहाँ पर कर देंगे तो सेम एड्रेस भी आ जाएगा। उसके बाद जब आगे चलें तो पासवर्ड का आपके पास ऑप्शन आएगा। पासवर्ड में एक एरर का ध्यान रखिएगा, इसमें जब आप पासवर्ड डालें तो अल्फा न्यूमेरिक हो और उसमें एक लेटर अपर केस भी हो। जैसे आपका नाम at the rate one two three आप कर लेना। जैसे मेरा नाम है आयुष, आयुष का ए कैपिटल रखूंगा, एट द रेट डाल दूंगा जिससे एक कैरेक्टर भी आ जाएगा और 1 2 3 भी। ठीक है, तो ये आपने डाल दिया। कोई सिक्योरिटी क्वेश्चन चुन लेना, उसका आंसर ये जो नीचे यहाँ पर एक सिक्योरिटी पिन दिया हुआ है ये डाल के जब आप सबमिट कर देंगे तो अब आप नेक्स्ट पेज पर चले जाएंगे और यहाँ पर आपको जो है रिव्यू के लिए फॉर्म, अ, मतलब वो बताएगा कि अगर आप रिव्यू करना चाहे, एडिट करना चाहे तो कर सकते हैं। आपका जो मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगा और वो आपको ओटीपी डालना है। उस ओटीपी को डालने के बाद देखिए अब आपको अपनी सारी चीज़ें भर देनी है। क्या-क्या चीज़ें आपको भरनी है, अपनी सारी, अ, चीज़ें आप दे, डाल देना। क्या-क्या चीज़ें डालनी है देखो मैं बता देता हूँ। कॉन्टैक्ट डिटेल्स, पर्सनल डिटेल और जो आप अप्लाई कर रहे हैं वो किस एग्ज़ाम के लिए कर रहे हैं, क्वालिफिकेशन क्या है आपकी, वो सारी चीज़ें, अपने फ़ोटो और आपको जो है सिग्नेचर, वो भी दोनों चीज़ें अपलोड कर देनी है। कोई भी फ़ोटो लेना, उसे क्रॉप वगैरह करने का ऑप्शन यहीं पर ऑनलाइन मिल जाएगा, और सिग्नेचर दोनों को अपलोड करना। पहले फ़ोटो, अ, डालना, उसे अपलोड करना, फिर सिग्नेचर पे जाना, फिर उसे अपलोड करना। दोनों एक साथ अपलोड नहीं होंगे, एक एक करके अपलोड होंगे। ये सारी जानकारी जब आप अपनी भर देंगे सारी चीज़ें आ जाएंगी यहाँ पर। क्या आपका सिक्योरिटी क्वेश्चन था, क्या सारी चीज़ें थी, वो सब चीज़ें आपको यहाँ पर ये दिखाता रहेगा।
आपको ये भी पता चलता रहेगा हर स्टेप पे कि आपका रजिस्ट्रेशन कितने लेवल तक भर गया है, रजिस्ट्रेशन हो गया है क्या, एप्लीकेशन फॉर्म अब आप भर रहे हैं, अभी फीस पेमेंट रहता है, ये सारी चीज़ें आपकी चलती रहेंगी। जैसे ही एक स्टेप कंप्लीट होगा अगले पे जाने के लिए कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना, तब अगले स्टेप पर आ जाओगे। ऐसे फिर अपनी जानकारी की आपकी कहीं पहले जॉब तो नहीं थी, कोई एक्स सर्विसमैन तो नहीं है, कोई कैटेगरी वगैरह, उन सब चीज़ों को लेकर पूछा जाएगा, पोस्ट आप क्या अप्लाई कर रहे हैं, वो फिर आपको यहीं पर आपको बताना है कि आप एग्जाम सिटी कौन सी चाहते हैं। ये जॉब लोकेशन नहीं है, ये मत सोचना कि बिहार जॉब लोकेशन है, नहीं, आप कहाँ चाहते हैं वो चॉइसेस आपको भरनी होंगी। इसमें चार चॉइस तक आप भर सकते हैं। उसके बाद अगर मैं आगे चलूँ तो फिर आपकी जो डिटेल्स है वो ये वाली आ जाएंगी सारी की सारी, कि आपने अपनी क्वालिफिकेशन कब ली, जैसे आपका पोस्ट ग्रेजुएशन आपने कहाँ से की और बीएड आपने कहाँ से किया है, वो दोनों चीज़ें पूछेंगे और इसके अलावा कुछ खास चीज़ें नहीं पूछी जाएंगी, उनके मार्क्स वगैरह पूछेंगे। अपना फोटो वगैरह अपलोड कर देना, यहाँ चूज फाइल का ऑप्शन आएगा, फिर अपलोड पे क्लिक, चूज फाइल, फिर अपलोड पे क्लिक करना, ठीक। ये सारी चीज़ें अपलोड हो जाएंगी। एट लास्ट आपसे आपकी फीस मांगी जाएगी, वो कर देना। तो कुछ खास ज़्यादा डॉक्यूमेंट नहीं मांगे जाएंगे आप लोगों से, यही मेन चीज़ें हैं जो आपसे मांगी जाएंगी। बाकी चीज़ों के तो आपकी कहाँ से आपने किया है और कब किया है, कितने मार्क्स हैं, वही सारी चीज़ें हैं। मेन तो आपका फोटो और सिग्नेचर इसमें आपको अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये था इनके लिंक। अगर आपको वेबसाइट पर, जैसे मैं एक बार फिर से अभी वीडियो जब रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो एक बारी मैं फिर से सर्च करके देख लेता हूँ कि क्या दिखा रहा है। बीच बीच में वेबसाइट काम करना बंद कर दे रही है क्योंकि बहुत बच्चे विजिट कर रहे हैं। ये EMRS की मेन वेबसाइट है, इस पर आपको अभी नहीं आ रहा है, ये चले तो ठीक है। इसमें हर पोस्ट के सामने अप्लाई का लिंक है, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डलवा दूंगा हर पोस्ट का अप्लाई लिंक, आप वहां से भी कर सकते हैं। जो बच्चे हमारे साथ जुड़कर बैचेज में पढ़ना चाहते हैं तो स्वागत है भाई आप सबका, आप जुड़ सकते हैं, बैचेज में पढ़ सकते हैं। हर चीज़ की क्लास चल रही है। पहले फ्री क्लासेस जो चल रही हैं यूट्यूब पर, अगर आप पढ़ना चाहते हैं, कोई किताब वगैरह आपके पास है उससे पढ़ रहे हैं, तो आप ये सारी क्लासेस फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। ये सारी आपकी सब्जेक्ट स्पेसिफिक क्लास हुई, ये आपकी सारी क्लासेस हुई जनरल पेपर की। जनरल पेपर की शनिवार में मैराथन है, तो पहली मैराथन एक जुलाई को है, जरूर जुड़िएगा उसमें। इसके अलावा जो बच्चे पेड बैचेज में जुड़ना चाहते हैं और हमारे साथ जुड़कर एक बढ़िया तैयारी करना चाहते हैं तो इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया होगा मैं उम्मीद करता हूं, और फिर भी कोई कंफ्यूजन रह गया होगा तो आप नीचे ज़रूर बताएंगे कि सर ये वाला डाउट है। बाकी बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलेंगे।